प्रिय छात्रों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel learn with RP पर। आज हम आपके सामने कक्षा 10 के हिंदी काव्य गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित यहाँ पर हम धनुष भंग शीर्षक का पद नंबर 5 लेकर के आए हैं। तो चलिए सबसे पहले इसका संदर्भ जान लेते हैं। तो संदर्भ जब हमारे एग्जाम में ये आ जाएगा तो संदर्भ में हम क्या लिख देंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य में संकलित धनुष भंग शीर्षक से अवतरित है, जिसके रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। और प्रसंग में क्या लिख देंगे कि इस पद्यांश में गोस्वामी तुलसीदास जी ने सीता जी का राम जी के प्रति, मतलब सीता जी जो हैं वो राम से प्रेम करते हैं, तो राम जी के प्रति अत्यंत प्रगाढ़ स्नेह का यहाँ पर अलंकारिक रूप में वर्णन किया है। तो चलिए आइए इसका अब हम लाइन बाय लाइन करके इसकी व्याख्या को समझते हैं। प्रभु चितई पुनि चितौ मही, राजत लोचन लोल, खेलत मन सिज मीन जग जनु विधु मंडल डोल। प्रभु मतलब प्रभु की ओर, चितई मतलब देख करके, पुनि मतलब फिर, चितौ मही मतलब धरती की ओर देखती हैं, राजत लोचन लोल, इस समय में उनके जो नेत्र हैं वो सुशोभित हो रहे हैं। तो आइए इसको एक बार फिर से समझते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि एक बार सीता जी प्रभु ही मतलब प्रभु की ओर देखती हैं, चितई मतलब देखती हैं, पुनि मतलब फिर, चितौ मही, मही मतलब धरती होता है, मही का अर्थ होता है धरती, और दोबारा वो लज्जा से धरती की ओर मतलब लज्जा लगने लगती है और धरती की ओर देखने लगती हैं। और इसी समय में राजत लोचन लोल, उनके जो नेत्र हैं वो क्या होते हैं, सुशोभित होने लगते हैं। इस प्रकार सुशोभित होने लगते हैं जैसे खेलत मनसिज मीन जुग जनु विधि मंडल डोल। खेलत मतलब खेल रही हैं, मनसिज मतलब मछलियाँ, मीन मतलब चंद्रमा, जुग मतलब युग में, ठीक। जन विधि मंडल डोल, जिस प्रकार जैसे जन विधि मतलब ब्रह्मा की, मंडल मतलब मंडल में, डोल में। तो देखिए सही से इसके समझिएगा अर्थ। खेलत मनसिज मीन जुग जन विधि मंडल डोल, तब उनके नेत्र इस प्रकार सुशोभित हो रहे हैं जिस प्रकार मीन मतलब चंद्रमा, मंडल डोल मतलब कि जैसे चंद्रमंडल रूपी डोल में, ठीक। मीन यहाँ से ले लीजिए, मंडल डोल यहाँ से ले लीजिए। इस प्रकार जैसे चंद्रमंडल रूपी डोल में कामदेव की मनसिज मतलब देखिए विधि मतलब कामदेव की, मनसिज मतलब मछलियाँ, खेलत मतलब खेल रही हैं। इस प्रकार सुशोभित होती हैं उनके नेत्र जैसे चंद्रमंडल रूपी डोल में कामदेव की दो मछलियाँ क्रीड़ा कर रही हैं। तो आशा है आपको दोहा समझ में आ गया होगा। अब आइए अगली लाइन का आपको अर्थ बताते हैं।
गिरा अनिल मुख पंकज रोकी, प्रगट न लाज निशा अवलोकी। गिरा अनिल मुख पंकज रोकी, गिरा मतलब बाणी, अनिल मतलब भंवरी, मुख मतलब मुख, पंकज माने कमल, रोकी मतलब रोक रखा है। ध्यान से समझिएगा, गिरा अनिल मुख पंकज रोकी। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि सीता जी की बाणी रूपी, गिरा मतलब बाणी रूपी, यहाँ पर रूपक अलंकार है, अनिल मतलब भंवरी, सीता जी की बाणी रूपी भंवरी को मुख पंकज रोकी मतलब मुख रूपी कमल ने रोक रखा है। अर्थात वो कुछ कहने में भी, अर्थात वो अपने दुख को वाणी रूप में, वाणी से भी प्रकट करने में असमर्थ हैं। इस लाइन का यही आशय है। प्रगट न लाज निशा अवलोकी, प्रगट मतलब प्रकट नहीं हो पा रही हैं, लाज मतलब लज्जा, निशा माने रात्रि को, अलोक मतलब देख करके, वो इस लज्जा रूपी रात्रि को देख करके प्रकट नहीं हो पा रही हैं। अर्थात कहने का मतलब कि वो अपने मन की बातों को कहीं पर भी प्रकट नहीं कर पा रही हैं। ऐसा लगता है जैसे उनके वाणी को किसी ने रोक रखा है। ठीक, आगे देखिए। लोचन जल रह लोचन कोना, जैसे परम कृपन कर सोना। लोचन जल, लोचन मतलब आँखें, जल मतलब आंसू, रह मतलब रह जाता है, लोचन कोना मतलब नेत्रों के कोने में, जैसे मतलब जिस प्रकार, परम मतलब अत्यंत, कृपन माने कंजूस, कर माने का, सोना मतलब सोना। ठीक, ध्यान से समझिएगा कि उनके नेत्रों का जो आंसू है वो नेत्रों के कोने में ही रह जाता है। जिस प्रकार परम मतलब अत्यंत, कृपन मतलब कंजूस का सोना मतलब उसके घर के कोने में ही गड़ा रह जाता है। उनके जो आंसू हैं, कहने का मतलब कि वो नेत्रों से निकल नहीं पा रहे हैं, नेत्रों के कोने में ही रह जाते हैं, जैसे किसी कंजूस का सोना घर के कोने में ही गड़ा रह जाता है। इस लाइन का आशय यही है कि वो अपने हृदय के दुख को अपने आंसुओं के द्वारा भी प्रकट नहीं कर पा रही हैं। ठीक, आइए अब अगली लाइन का देखते हैं। सकुची व्याकुलता बड़ी जानी, धर धीरज प्रतीत उर रानी। सकुची, सकुची मतलब संकुचित हुई, सकुची मतलब संकोच करी, व्याकुलता माने व्याकुल, बड़ी मतलब बहुत, जानी मतलब जानकर, वो अपने हृदय के व्याकुलता को जानकर संकोच करने लगी। बढ़ी हुई, बढ़ी मतलब बढ़ी हुई व्याकुलता को जानकर वो संकोच करने लगी। धरि धीरज प्रतीत उर रानी, तब वो धरि मतलब धारण करती हैं, धीरज मतलब धैर्य, प्रतीत मतलब प्रतीत होता है, उर मतलब अपने हृदय में आनी, मतलब कि तब वो अपने हृदय में धैर्य धारण करती हैं। ठीक, जब वो अपनी व्याकुलता को इस प्रकार जान लेती हैं तब वो अपने हृदय में धैर्य धारण करती हैं। आगे देखिए, फिर वो अपने हृदय में धैर्य धारण करके क्या कहती हैं? तन मन बचन मोर प्रणु साचा, रघुपति पद सरोज चितुराचा।
तब वो क्या कहती हैं कि हे प्रभु, तन, तन मतलब शरीर से, मन मतलब मन से, वचन मतलब वाणी से, तन मन और वाणी से, मोर मतलब मेरा, प्रण मतलब प्रण, साचा मतलब सच्चा है। क्या कहती हैं कि हे भगवान, यदि तन मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है तो रघुपति पद सरोज ऋतुराचा, तब आप मुझे रघुपति मतलब भगवान श्री राम के पद मतलब चरणों का, सरोज मतलब कमल रूपी चरणों का, भगवान श्री राम के कमल रूपी चरणों का, चित मतलब चित, राचा मतलब रांची है। कहने का मतलब कि यदि तन मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है और वास्तव में यदि मेरा मन, चित मतलब मन, रघुपति पद मतलब कि भगवान श्री राम के चरणों में लगा है अर्थात अनुरक्त है, राचा मतलब अनुरक्त है या लगा है। ठीक, क्या कहती हैं कि यदि मेरा प्रण सच्चा है तन मन और वचन से, और रघुपति पद सरोज चितुराचा, भगवान श्री राम के कमल रूपी चरणों में मन यदि मेरा सच में अनुरक्त है, तो भगवान सकल उर्बासी करहि मोहि रघुबर कै दासी। मतलब तो मतलब तो, भगवान ही मतलब भगवान, सकल मतलब संपूर्ण, उर मतलब हृदय में, वासी मतलब वास करने वाली, तो सभी लोगों के मतलब कि संपूर्ण लोगों के हृदय में वास करने वाले भगवान, निवास करने वाले भगवान, करें ही मोहि रघुबर कैदासी, वो मुझे भगवान श्री राम के रघुकुल के श्रेष्ठ भगवान श्री राम के करें ही मतलब करेंगे, मोहि मतलब मुझको, दासी मतलब दास जरूर बनाएंगे। ठीक, आशा है ये अच्छी तरह अभी तक आपको समझ में आया होगा। आगे लाइन का देखिए, जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, सो तेहि मिलई न कछु संदेहु। तो वो फिर अपने मन में फिर से क्या कहती हैं कि जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, कि जेहि मतलब जिसका, के ही जेहि मतलब जिस किसी के ऊपर, ठीक, जिसका जिस पर, सत्य मतलब सच्चा, स्नेहु मतलब प्रेम या स्नेह है, जिसका जिस पर यदि सच्चा स्नेह है, सो ते ही मिलई न कछु संदेहु, सो वह उसको मिल जाता है, न कुछ संदेहु, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। ठीक, ये लाइन अच्छी तरह नहीं समझ में आई है तो फिर से समझा देता हूँ। जेहि के जेहि पर सत्य स्नेहु, तुलसीदास जी कहते हैं कि जिसका जिस किसी के ऊपर सत्य स्नेहु सच्चा प्रेम है, सो ते ही मिले न कछु संदेह, वो उसको जरूर मिलता है, इसमें कोई संदेह नहीं। प्रभु तन चितई प्रेम तन ठाना, कृपा निधान राम सब जाना। तब सीता जी प्रभु, प्रभु मतलब भगवान श्री राम के, तन मतलब शरीर को, चितई मतलब देख करके, प्रेम तन ठाना, अपने शरीर में प्रेम का निश्चय कर लेती हैं, ठाना मतलब कर लेती हैं।
ठाना मतलब निश्चय कर लेती हैं। तो वो भगवान श्री राम के शरीर की ओर देखकर अपने अंदर प्रेम का निश्चय कर लेती हैं। और वो क्या निश्चय कर लेती हैं कि अब मेरा ये शरीर, अर्थात कहने का मतलब यही है कि अब मेरा शरीर या तो भगवान श्री राम का होगा या फिर किसी का भी नहीं होगा। ठीक, आइए आगे देखिए। कृपा निधान राम सब जाना, और उनके इस प्रकार जो अपने मन में वो सोच रही हैं, कृपा निधान सबके हृदय में रहने वाले भगवान श्री राम ये सब कुछ जान जाते हैं। आइए आगे लाइन का देखते हैं। सियहि बिलोकि तकेउ धनु कैसे, चितव गरुड़ लघु ब्यालहि जैसे। तब भगवान श्री राम जब उनके हृदय की सब बातें जान लेते हैं तो सियहि बिलोक तकेउ धनु कैसे, सियहि मतलब सीता की ओर वो एक बार देखते हैं, बिलोक मतलब देख करके, तकेउ मतलब देखते हैं, धनु मतलब धनुष को कैसे माने इस प्रकार। तब वो सीता की ओर देख करके एक बार धनुष को इस प्रकार देखते हैं, चितव गरुण लघु ब्यालह जैसे, जिस प्रकार चितव मतलब देखता है, गरुण मतलब गरुण, लघु मतलब छोटे, ब्यालह मतलब सर्प को। जिस प्रकार बड़ा गरुण एक छोटे सर्प को देखता है, उसी प्रकार भगवान श्री राम सीता जी के हृदय की व्याकुलता को जानकर बिलोक तकेउ धनु कैसे, वो धनुष को इस प्रकार देखते हैं जैसे चितव गरुण लघु ब्यालह जैसे, जिस प्रकार गरुण छोटे सर्प को देखता है। कहने का अर्थ ये है कि वो इस प्रकार देखते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि वो तुरंत ही धनुष को तोड़ देने वाले हैं। ठीक, तो उम्मीद है आपको इस पूरे पद्यांश का अर्थ आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में पद नंबर 6 को लेकर।